दिल्ली के नय पुलिस कमिशनर की न्यूक्ती को लेकर विवाद उठ खड़ा हुआ है और दिल्ली विधान सभा के इस सत्र में आज पहले ही दिन उनकी न्यूक्ती को खारिश करने को लेकर एक प्रस्ताव भी पास कर दिया गया सदन के पटल पर ये प्रस्ताव बुरारी से विधायक संजीब जाने रखा था संजीब जी आप लोगों ने ये प्रस्ताव तो रखा है पास भी कर दिया है न्यूक्ती को लेकर क्यों आप लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं और अब ये प्रस्ताव पास कर दिया है तो आगे करेंगे कैस क्या हो पाएगा देखिए मुझे लगता है कि अभी जो राकिस अस्थाना जी जो 1984 के गुजरात कैदर की IPS ओफीशन है जो जायतर अपना टेनियो और CBI में बिताया है जो कभी दिल्ली में पुलीशिंग का अनभब नहीं है दिल्ली में कभी नहीं रहे ऐशे व्यक्ति को नियुक्ति करना ना क तो रूल और प्रसिजर इस्टेबलीश है कि डीजीपी की सेलेक्शन कैसे होंगे सुप्रिण को क्लियर कट गाइडलाइन है यूपीसी के लिए यह तो रूल प्रसिजर की भी अब मानना है तो हमें यह लगता है कि जो अगर कोई व्यक्ति जिनकी नियुक्ति गयर सम्मेध अगर दिल्ली व्यदान सभार की हाउस नियुक्ति को रद किया जाए तो इस हाउस के सेंस को समिखते हुए लिए वेद्ली की भलाई को रद करेंगे पूरी उमीद है कि हाउस को सम्मझेंगे एक बात जो आप बार बार कही जारी विपक्ष की ओसे आप सदन में भी कहा गया कि ये चोर की दाड़ी में तिनका वाली बात है आप लोग डर क्यों रहे हैं अगर एक ऐसा ओफिसर लाया जा रहा है जिसका इतिहास है उसने बड़े बड़े केसिस सॉल्ब किये हैं एक लंब दर्जनों बिधाया कि मुझे भी समील कर लेजिए तरह तरह के फाइर के लेकिन कोट ने किसी भी एक फाइर का शंग्यान नहीं लिया तो मुझे यह लगता है कि हमसे पहले से वतरत हम डरने की बात नहीं है लेकिन जैसा मैंने पहले आपको बताया कि देखिए न्युक्ती दिल्ली को ऐसे विएक जो दिल्ली को न समझता हो दिल्ली के क्राइम को न समझता हो दिल्ली में क्राइम रेट क्या है और क्यों होता है उसके बारे इमना समझ हो दिल्ली की पुलिशिंग का अनभवना हो अगर वो आएंगे तो दिल्ली में पुलिशिंग तो ठीक से नहीं हो पाएगी और मैं दाबे से कहता हूँ जैसे नोटिफिकेशन बिसेस प्रसिती कहा गया है बिसेस मिशन भी बिजा गया है चुक्कि तरह तरह से किन सरकार कोशिश कर ली कि किसे से सरकार के पावर को कम करने की कोशिश की गई अब एक और तरीका इजाद किया जा रहा है तो मुझे लगता है इससे दिल्ली की जनता को नुक्षान होना होगा और दिल्ली के इर्पिंट्री होने के नाते हम इस अबाज को उठा रहे हैं आखरी सबल कहा जा रहे हैं कि आपका विरोध राजनीतिक है आप लोगों को प्रक्रिया से जादा राजनीतिक विरोध करना है नहीं तो आप बताईए क्या ये सुप्रीम कोर्ट की गैडलाइन थी रूल प्रसीजर के लिए कि छे महीने से पहले नाम जाना चाहिए तीन लोगों की कमीटी होना चाहिए फिर तीन लोगों के नाम जाना चाहिए उसमें से एक नाम की स्वेलिक्ट रहे हैं आप सभी इंस्टीशिशन को खतम कर रहे हैं तो आप ऐसे लग रहा है जा आप डिमोकरटरी के लेक्टेर गौर्मिंट नहीं एक और आटक्रेसिज मे नहीं आता तो मुझे यह लगता है कि अगेन जैसा मैंने पहले कहा कि प्रधान मंत्री जी अस्थाना जुकि नियुक्ति विशेश परसिति के कारण नहीं तो दिखनी रही है या यह कह दें कि अधिकारी इनकॉंपिटेंट हैं वह इमांदार नहीं है उन्हें कमीट्मेंट नहीं है दिली के लोगों के लिए थिर्यां आहरा हैं तो समझ में आए इगा हम बहुत कमीट्व लोग लेकर वहें इस हैं उनको अनुम्में अब एक व्यक्ति को आपने प्रभार दिया और अन्फान में हटा दिया कौन सी मजबूरी थी तो मुझे यह लगता है कि प्रसिति ने विश्चित मिशन पर इनको भीजा गया है और विश्चित मिशन में भीजकर दिल्ली को करने कोशिश की जाए अब तरह तरह के माली जी आ दिल्ली का भला नहीं होगा इसलिए हम सब लोग थोड़ी चिंतित जरूर है तो जिस तरह से आज सदन में विदान सभा में ये प्रस्ताब जो है वो पास कर दिया गया है और कही न कहीं आम आदमी पार्टी और दिल्ली सरकार की उरस सवाल उठाया जा रहा है कि आखिर रा आप को रखे आगे